Hello friends, good evening सभी लोगों को मोस्ट welcome है आप सभी का r r academy Firozabad में। I hope के सभी लोग अच्छे होंगे और अच्छे तरीके से आप लोग अपनी स्टडी भी कर रहे होंगे। सभी लोग आ जाइए और कमेंट कर दीजिए कितने लोग आ चुके हैं। उसके बाद में एक बहुत ही अच्छा सेशन आपके सामने लेकर आने वाले हैं। मोस्ट इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज हैं जो कि आपके LT Grade एग्जामिनेशन को दृष्टिगत रखते हुए आज इसमें लगाए गए हैं। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन है गाइस, तो सभी लोग आ जाएंगे, कमेंट कर देंगे, उसके बाद में हम आगे बढ़ेंगे। Okay Shikha Yadav good evening, good evening सभी लोगों को गुड इवनिंग और सभी लोगों को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। सभी लोगों को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। ओके ठीक है, चलिए आ जाइए सभी लोग। शिखा यादव आ गई हैं, ठीक है। चलिए, दिवाली का असर है तो हम भी दिवाली के असर से क्या कहते हैं अछूते नहीं रहे। दिवाली का असर तो सब पर होता है, जिस तरीके से होली का असर होता है दिवाली का असर भी होता है। ठीक है, तो I think अच्छा लग रहा होगा, मुझे तो काफ़ी अच्छा लग रहा है और इसी वजह से मैंने इसके जानबूझकर लगाया है। अर्चना यादव गुड इवनिंग, सभी को good evening. Vimal Kumar good evening और सभी लोगों को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। और मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों को इस तरीके की स्टडी कराई जाए कि आपका सिलेक्शन हो जाए। ठीक है, गॉड से प्रे करूंगा आपके अच्छे दिनों के लिए कि आपको सफलता जल्दी मिले। ठीक है, अर्चना यादव गुड इवनिंग, सभी लोगों को गुड इवनिंग। जल्दी जल्दी आ जाइए, कमेंट करते जाइएगा जिससे मुझे पता पड़ जाए कितने लोग आ चुके हैं। ओके अर्जुन शर्मा, ओके ठीक है, आ जाइए सभी लोग। और देखिए आज का दिन, मैं आज के दिन ही नहीं आ, बोल सकते हैं कि जितने भी फेस्टिवल आते हैं उन सभी फेस्टिवल में मैं काफ़ी खुश होता हूँ, क्योंकि फेस्टिवल हमें एक पॉजिटिव एनर्जी प्रदान करते हैं और इन फेस्टिवल से आ, हमारा जो माइंड है वो रिफ्रेश हो जाता है। फेस्टिवल का मतलब ही होता है एक तरीके से फेस्टिव हो जाना। ठीक है, तो ऐसे मौके पर काफ़ी खुश हूँ मैं और उम्मीद करता हूँ, आशा करता हूँ कि आप सभी लोग इस ओकेजन पर काफ़ी खुश होंगे। आज और कल आपका दिवाली का फेस्टिवल है, इसको अच्छे तरीके से एंजॉय करिए। तो वैसे तो मैं आज पढ़ाने के मूड में नहीं था, बट आप लोगों से मिले बिना मैं रह भी नहीं सकता था, क्योंकि आप लोग हमारी फैमिली का एक हिस्सा हो, r r academy परिवार के सदस्य हो। इस वजह से आपको शुभकामनाएं देना मेरी प्राथमिकता है। ठीक है, तो सभी लोगों को मैं बार बार दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। आप लोगों का दिन अच्छा गुजरे, ठीक है ना। चलिए चंद्र प्रकाश ओके ठीक है, सभी लोग आ जाइए। और देखिए सेशन नहीं, ऐसा नहीं है कि सेशन इंपॉर्टेंट नहीं होगा, सेशन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट लेकर आया हूँ। ठीक है, बहुत ही यूनिक क्वेश्चन लेकर आया हूँ, बहुत ही एडवांस लेवल के क्वेश्चन लेकर आया हूँ, सभी लोग आ जाएंगे।
ठीक है ना। लेकिन आज मैं ज़्यादा खुश हूँ, काफ़ी खुश लग रहा हूँ मैं, आप लोगों को दिखाई दे रहा हूँ क्योंकि आज पॉजिटिव एनर्जी कुछ ज़्यादा है हमारे अंदर। सूरज यादव, ओके ठीक है, सभी लोगों को हैप्पी दिवाली और अच्छे से सेलिब्रेट करेंगे सभी लोग, ठीक है ना। चलिए तो सभी लोग आ जाएंगे, उसके बाद में शुरू करेंगे। आज किसी को जल्दी तो नहीं है, देखिए आज का दिन तो बख्श दीजिए, पाँच दस मिनट आप लोगों को वक्त देना मुझे अच्छा लगता है, उसके बाद में क्लास तो आपकी स्टार्ट होगी, ठीक है ना। चलिए तो किसी को कुछ कहना हो, किसी को कुछ कहना हो, कोई सिके क्या कहते हैं गिले शिकवे हो पीके सर के साथ में, तो आप दूर कर सकते हैं। कभी कभार बाई स्लिप ऑफ टंग किसी तरीके की कोई बात निकल गई है तो उसके लिए सभी लोग क्या कहते हैं I am very very much apologise for all that, कि अगर कुछ बात निकल गई हो, ठीक है ना। चलिए ओम नमः, जय श्री राम, जय श्री राम सभी लोग को। ओके चलिए देखिए हमारा फेस्टिवल तो आप लोग हो, अगर आप लोग नहीं हो तो हमारा फेस्टिवल भी नहीं हो सकता, ठीक है ना। और आप लोगों को खुश देखना हमारी सबसे बड़ी प्राथमिकता है। आप लोगों को एक ख़ास बात बताऊंगा कि मैंने काफ़ी सोचा था कि मैं बहुत ज़्यादा बिजी हूँ, घर में बहुत सारे गेस्ट आए हुए हैं, काफ़ी मिलने वाले लोग आ रहे हैं, ठीक है। लेकिन मैंने सोचा मैं उन लोगों से क्यों ना मिलूँ जिन लोगों की वजह से मैं आज यहाँ पर इस प्लेटफॉर्म पर सक्सेस हो पाया हूँ, ठीक है। तो ये सब कुछ आप लोगों की वजह से है, इसीलिए मैं आप लोगों से मिलने आज चला आया हूँ, ठीक है। तो मैं जानता हूँ आज के दिन पढ़ने का तो किसी का मूड नहीं होगा, लेकिन मैं टॉपिक ऐसा लेकर आया हूँ कि आप आज के दिन भी पढ़ेंगे, ठीक है ना। चलिए ओके सर, आप सबसे बेस्ट टीचर हो। देखिए टीचर सभी बेस्ट होते हैं। और हाँ एक इम्पोर्टेंट बात और ये, मैं आज अपने सभी गुरुजनों को जिन लोगों ने मुझे पढ़ाया है वो यहाँ पर देखेंगे तो नहीं, लेकिन मैं अपने हार्ट से, अपनी फीलिंग से उन सभी लोगों को धन्यवाद करता हूँ जिन्होंने मुझे इस लेवल तक पहुँचाया, और साथ ही साथ उन सभी टीचर्स को जो इस वीडियो को देखेंगे। आई होप के हमारे वो लोग जिनको मैं पसंद करता हूँ वो लोग तो इस वीडियो को देखेंगे। तो आप सभी लोगों को भी दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएँ हैं और उम्मीद करते हैं कि वक्त रहा, टाइम मिला तो आप लोगों से ज़रूर मिलेंगे कभी ना कभी, ठीक है ना। चलिए okay Neeraj Kumar Prajapati, happy Diwali, happy Diwali Neeraj Kumar, सभी लोगों को happy Diwali. Okay Baljeet Saroj happy Diwali, Suraj Yadav happy Diwali, Arjun Sharma okay, ओम नमः, जय श्री राम, अर्चना यादव जय श्री राम, ठीक है। चलिए तो शुरू करें फिर आज की क्लास को। चलिए जितने लोग आने वाले थे वो लोग आ गए हैं, क्लास को हम शुरू करते हैं। चलिए ठीक है ना, तो क्लास को शुरू करेंगे, काफ़ी इंटरेस्टिंग क्लास होने वाली है। चलिए पूजा सिंह आ गई, हैप्पी दिवाली, हैप्पी दिवाली पूजा कैसी हो। चलिए तो अब ये अच्छा वाला बैकग्राउंड आपका जाने वाला है और बड़ा दुख हो रहा है इस बैकग्राउंड को रिमूव करने में, ठीक है। लेकिन क्या करें, मैंने कहा था ना कि अगर दुख है तो खुशियाँ भी आएंगी और खुशियाँ हैं तो दुख झेलने के लिए भी तैयार रहना चाहिए, ठीक है। क्योंकि एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, कभी धूप है कभी छाँव है। तो जिस तरीके से बैकग्राउंड मुझे काफ़ी पसंद है, लेकिन फिर भी मजबूरी है इस बैकग्राउंड को मुझे रिमूव करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि हमें आगे बढ़ना है।
तो वो पानी पानी नहीं जो आगे नहीं बढ़ता, क्योंकि रुका हुआ पानी कैसा हो जाता है, उसमें गंध आने लगती है और वो सड़ जाता है, कीड़े पड़ जाते हैं। तो ज़िंदगी में भी आगे बढ़ते रहना चाहिए, कभी एक जगह पर स्थिर होकर नहीं रहना है किसी को, ठीक है। यही हमारा मूल मंत्र है, आगे बढ़ते रहिएगा, कर्म किए जाओ, फल की चिंता मत करो, ठीक है। तो चलिए शुरू करेंगे क्लास का क्वेश्चन नंबर वन। और सभी लोगों को हैप्पी दीपावली, ठीक है। चलिए, और LT grade junior LT grade teacher भर्ती का आज हमारा क्लास नंबर जो है वो फोर्टी है, यानी चालीसवें नंबर की आपकी क्लास चल रही है। इससे पहले हम चालीस थर्टी नाइन क्लास ऑलरेडी ले चुके हैं, ठीक है ना। और टोटल जो क्वेश्चन है आज के एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है, इंग्लिश लिटरेचर और ग्रामर नहीं है आज, ठीक है ना। इंग्लिश ग्रामर नहीं है क्योंकि क्लास तो लाने वाले नहीं थे, बट हम ले आए हैं क्योंकि आपसे मिलना काफ़ी इंपॉर्टेंट लगा मुझे, इस वजह से मैं ले आया हूँ। इंग्लिश लिटरेचर के क्वेश्चन है, काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। और क्लास डेली होगी, चाहे आंधी आ जाए या तूफान आ जाए, अगर हम सही सलामत हैं तो क्लास आपकी डेली होगी, ठीक है ना। क्लास की छुट्टी होना तो नामुमकिन है, वो बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ जाती है तो भले ही क्लास हमारी रुक सकती है, अदरवाइज आपकी क्लास नहीं रुकेगी, ठीक है ना। चलिए, और ऐसे सभी लोग जो LT Grade टीचर भर्ती के लिए पेड बैच लेना चाहते हैं वो पेड बैच भी ले सकते हैं हमारे नंबर पे कांटेक्ट करके, ठीक है ना। फिफ्टी परसेंट का ऑफ चल रहा है, दीपावली का खास ऑफर है ये आप सभी लोगों के लिए। तो जो लोग भी LT Grade का पेड बैच लेना चाहते हैं वो ले सकते हैं, काफ़ी अच्छी प्रिपरेशन आपकी चल रही है, ठीक है ना। चलिए तो शुरू करेंगे हम question number one. Question number one दिया गया है, who is the author of Political Justice which inspired Shelley. Political Justice नाम का जो वर्क है, ठीक है ना, उसका राइटर कौन है जिसको शैली यानी कि शैली को जिसके द्वारा काफ़ी इंस्पिरेशन मिली थी, ठीक है ना। Who is the author of Political Justice which inspired Shelley too much. तो गॉडविन ने लिखा है पॉलिटिकल जस्टिस, मिल्टन ने लिखा है, ठीक है ना, या रसियो ने लिखा है, या नन ऑफ these. सभी लोगों का कमेंट चेक करूंगा मैं, ठीक है। ओके, आशा मिश्रा कह रही सर आप हम लोगों के लिए यहाँ पर आए, आज का दिन बहुत खुशी का है। चलिए, हमें भी आप लोगों से मिलकर काफ़ी खुशी हो रही है। ओके, गॉडविन, चंद्र प्रकाश गॉडविन आ रहा है, आशा मिश्रा का फर्स्ट का ही आ रहा है, ठीक है। सभी लोगों का आंसर बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का जो राइट आंसर है वो है आपका गॉडविन। इनका पूरा नाम है विलियम गॉडविन, ठीक है, याद करेंगे विलियम गॉडविन इनका पूरा नाम है, ठीक है ना। और अगर हम बात करें पॉलिटिकल जस्टिस की, तो पॉलिटिकल जस्टिस का पूरा नेम क्या है, कौन बताएगा? तो मैं आपको ऑलरेडी बता देता हूँ, inquiry concerning political justice, inquiry concerning about political justice and its influence on moral and happiness, ठीक है ना, ये इसका पूरा नाम है। And this is the book, इसको पब्लिश्ड किया गया था सेवनटीन नाइनटीन में, सत्रह सौ उन्नीस में इसको पब्लिश्ड किया गया था, ठीक है, याद करेंगे। And this is written by philosopher William Godwin. काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये, ठीक है ना। सभी लोगों का आंसर करेक्ट है जिनका ऑप्शन नंबर ए आ रहा है, ठीक है। चलिए आगे चलेंगे हम अगले क्वेश्चन पर। एक क्वेश्चन दिया गया, काफ़ी जाना माना क्वेश्चन है, सभी लोग इस क्वेश्चन को आसानी से कर सकते हैं। Keats was a Greek, Keats was a Greek, यानी कि कीट्स एक ग्रीक है, यानी कि यूनानी है, ये किसने कहा है? पीबी शैली, अर्नोल्ड, विलियम वर्ड्सवर्थ और नन ऑफ these. तो इस क्वेश्चन के लिए मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा क्योंकि ये क्वेश्चन काफ़ी इजी है। अर्जुन शर्मा शैली आ रहा है, शिखा यादव शैली आ रहा है, ओके बिल्कुल ठीक है, सभी लोगों का करेक्ट है। और Neeraj Kumar Prajapati option number B, Chandra Prakash का भी शैली आ रहा है, ठीक है, सभी लोगों का आंसर करेक्ट है, पीबी शैली, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। और आगे चलेंगे हम अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है द लिरिक, एक लिरिक दिया गया है यहाँ पे जिसका नाम है, यहाँ से शुरू करेंगे, bleak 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 expresses Tennyson's grief over the death, यानी कि लॉर्ड अल्फ्रेड टेनिसन ने एक लिरिक लिखी है, यानी एक पोएम लिखी है जिसका नाम है ब्रीक ब्रीक ब्रीक, ठीक है। तो ये टेनिसन के कौन से वाले दुख के बारे में विवरण करता है, किसकी डेथ पर ये मौन करता है? एडवर्ड यंग, आर्थर क्लो और आर्थर हेनरी हालम, ठीक है, पूरा नाम लिख लेना, आर्थर हेनरी हालम और नन ऑफ these, ठीक है ना। चलिए ओके, सूरज यादव, सूरज यादव थर्ड का सी आ रहा है, विमल कुमार थर्ड का सी है, Neeru Saini good evening, good evening Neeru. चलिए संजीव आर्या ओके, आशा मिश्रा शैली आ रहा है, ठीक है, रेखा सिंह शैली बता रही हैं, ठीक है। सभी लोग जो जुड़ते जा रहे हैं सभी लोगों को r r academy फैमिली की तरफ से, मतलब आप सबकी तरफ से, आप सभी को r r academy की तरफ से दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं, क्योंकि r r academy आप सभी का परिवार है, ठीक है ना, और आप सभी इसके सदस्य हैं, तो आप सभी सदस्यों की तरफ से आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं, और उन शुभकामनाओं में पीके सर की शुभकामनाएं भी शामिल हैं, ठीक है ना। चलिए ओके, आर्थर हेनरी हालम बिल्कुल correct answer, option number C is the right answer, ठीक है ना। चलिए आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर दिया गया हमारे सामने फोर्थ, क्वेश्चन नंबर फोर्थ को देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर फोर्थ दिया गया है माई लास्ट डचेज, ठीक है, जिसको लिखा गया है किसके द्वारा, रॉबर्ट ब्राउनिंग के द्वारा, रॉबर्ट ब्राउनिंग के द्वारा लिखा गया है, जो विक्टोरियन एज के काफ़ी ज़्यादा फेमस क्या हैं, पोइट हैं, और ये कैसे पोइट हैं, ड्रामेटिक मोनोलॉग के लिए जाने जाने वाले सबसे इमिनेंट पोइट हैं। तो ये क्या है, my last duchess is a famous, Shelley लिखी है, स्ट्रीम ऑफ कॉन्शसनेस या फिर ड्रामेटिक मोनोलॉग या नन ऑफ these. चलिए अर्जुन शर्मा ड्रामेटिक मोनोलॉग आ रहा है, Rekha Singh dramatic monologue, Sanjeev Arya okay ठीक है, सी आ रहा है, सूरज यादव, सभी लोगों का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। और ये देखिए ये क्वेश्चन काफ़ी इजी है, बट ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे, ठीक है ना। चलिए आगे चलते हैं हम अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर दिया गया फाइव और क्वेश्चन नंबर फाइव में पूछा गया है लॉस ऑफ फेथ। इसका मैंने दूसरा वर्जन, इस क्वेश्चन का मैंने दूसरा वर्जन आप लोगों को कल कराया था, ठीक है ना। Loss of faith in the Victorian age is the theme of which poet, यानी कि किस पोइट के किस वर्क में लॉस ऑफ फेथ, कहने का मतलब ये है लॉस ऑफ सर्टनिटी, ठीक है ना, और बोल सकते हैं ह्यूमन कंटिन्यूटी, और बोल सकते हैं यानी कि कई सारे ऐसे ह्यूमैनिटी के जो लॉस हैं वो इसमें दर्शाए गए हैं। वो कौन सी वाली पोएम है, कौन सा वाला वर्क है, किस राइटर का है। तो ऑप्शन में दिया गया है Dover Beach, the scholar gypsy, Margaret और मॉरल्टी। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओ अर्चना यादव फिफ्थ का ये आ रहा है, रेखा सिंह डोवर बीच आ रहा है, आशा मिश्रा फिफ्थ का ये। कल क्वेश्चन करा दिया था हमने ये, ठीक है ना। मैथ्यू अर्नोल्ड का ये वर्क है, सभी को बता देते हैं, मैथ्यू अर्नोल्ड ने इसको लिखा है, डोवर बीच इसका नेम है, ठीक है ना। In this work he has been discussed about loss of faith, loss of continuity, ठीक है ना, और काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो ह्यूमन बीइंग से रिलेटेड हैं जिसमें वो काफ़ी ज़्यादा डिससेटिस्फाई नज़र आते हैं, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं हम अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर दिया गया हमारे सामने सिक्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर दिया गया है the general store houses of images. The general store, general store का मतलब समझते हैं, जनरल स्टोर क्या होता है। जनरली हम क्या करते हैं, जब हमारे जो डेली बेस के जो डेली यूजेज की चीज़ें होती हैं उनको हम जनरल स्टोर से परचेज करते हैं। इस फ्रेज को समझ लेना, जनरल स्टोर से परचेज करते हैं। तो ऐसे ही एक स्टोर होता है जहाँ से इमेजेस को, सिंबोलिज्म को, सिंबल्स को परचेज मतलब एडॉप्ट किया जाता है। एक ऐसी चीज़, एक ऐसी प्रणाली होती है, एक ऐसा कंस्ट्रक्शन होता है, एक ऐसा थॉट होता है। तो general store of general store house of images, images के लिए और सिंबल्स के लिए, ठीक है ना, इमेजेस और सिंबल्स के लिए कौन सा वाला जनरल स्टोर हाउस माना जाता है, ठीक है। स्पिरिचुअल मुंडी दिया है, इमेज इमेज स्टोर दिया गया है, इमेजिस्ट दिया गया है और नन ऑफ दीज दिया गया है। तो देखिए ये जो पहले आप लोगों का आंसर देखता हूँ मैं। इमेज स्टोर विमल कुमार का सिक्स का ए आ रहा है, अर्जुन शर्मा डोबर आ रहा है, ठीक है, Pramod Chakraborty option number A, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर बताएंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स का स्पिरिचुअल मंडी, ठीक है ना, स्पिरिचुअल मंडी बोल सकते हैं, स्पिरिचुअल मुंडी बोल सकते हैं, as you want you say, जो भी आप चाहें वो इसको बोल सकते हैं, ठीक है ना। स्पिरिचुअल मुंडी, मैं इसको स्पिरिचुअल मुंडी बोलूँगा। तो स्पिरिचुअल मुंडी है क्या है, ये चीज़ क्या है? देखिए ये एक ऐसा आ, बोल सकते हैं लिटरेरी टर्म है ये, ठीक है ना, एक ऐसा शब्द है जिसके द्वारा डब्ल्यू बी ईट्स, नोट कर लेना, डब्ल्यू बी ईट्स की बात हो रही है यहाँ पे। और ये जो वर्ड आया है, ठीक है ना, ये फ्रेज आया है स्पिरिचुअल मुंडी, ये आया है इनका द सेकंड कमिंग से, द Second coming. Second coming नाम का इनका जो पोएम है उसके स्टेंजा नंबर सेकंड से ये लिया गया है। सेकंड नंबर के स्टेंजा में आपको ये देखने मिलेगा। और इसका मतलब ये है कि जो जो डब्ल्यू बी ईट्स हैं वो इस चीज़ को क्या मानते हैं, इस चीज़ को वो ये कहते हैं कि ये जो स्पिरिचुअल मंडी है ये क्या है, ये एक ऐसा स्टोर है, एक वर्चुअल स्टोर है एक तरीके से, जिसे हम देख नहीं सकते, जहाँ से हम सिंबल्स और इमेजेस को कलेक्ट करते हैं। जिस तरीके से मिल्टन क्या करते हैं, इन्वोकेशन करते हैं, invocation to the muse whenever he start some kind of work. जैसे उन्होंने पैराडाइज लॉस्ट को शुरू किया था, तो मैंने कल एक पैराडाइज लॉस्ट की लाइन भी कराई थी, तो उसमें वो क्या करते हैं, इन्वोकेशन, आराधना करते हैं अपने उस आराध्य की जो उनको पावर देता है, किसके लिए, वर्क को आगे बढ़ाने के लिए। तो यहाँ पर जो spiritual mundi just kind of invocation by which W B Yeats can get the uh, different kind of images and different kind of symbols. So this is the right answer of question number six, याद रखिएगा, ठीक है ना। चलिए आगे चलेंगे हम अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर दिया गया हमारे सामने सेवंथ, विदाउट इनवैल्यूएबल। थोड़ा सा छोटा करूंगा मैं इसको, उसके बाद में आगे बढ़ेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन दिया गया है, English poetry would have had no future without the invaluable work done by Eliot, whose opinion is this. कहने का मतलब ये है कि इंग्लिश पोएट्री में कोई भी फ्यूचर नहीं होता, इंग्लिश पोएट्री का कोई भविष्य ही नहीं था अगर जॉन डन के द्वारा, सॉरी, अगर टी एस इलियट के द्वारा कोई भी वर्क अच्छा क्रिएट नहीं किया गया होता तो इंग्लिश पोएट्री का कोई फ्यूचर नहीं रहा होता। हुज ओपिनियन इज दिस, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सेवंथ नंबर का। शिखा यादव सेवंथ का ये आ रहा है, श्रीवास्तव जी ओके। चलिए सभी लोग आ जाइए, और जिन लोगों ने अभी तक लाइक नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए। आई होप कि आपको सफलता हमारे चैनल से ज़रूर मिलेगी, ठीक है ना। काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन आपके यहाँ पर आते रहते हैं और क्लासें आपकी रेगुलर चलती हैं नाइन थर्टी पी एम पर। तो जो भी लोग नए जुड़ रहे हैं सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और कमेंट में अपनी प्रॉब्लम्स को भी शेयर कर सकते हैं। जहाँ तक पॉसिबिलिटी होगी आपकी हर एक तरीके की प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने की कोशिश की जाएगी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर है फ्रैंक कैरमोड, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर बी जिन लोगों का आ रहा है फ्रैंक कैरमोड, एकदम करेक्ट आंसर है। Okay, same to you, same to you Srivastava ji, आपको भी दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। सुरेंद्र कुमार महतो एल्बर्ट आ रहा है। क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर है फ्रैंक कैरमोड, ठीक है, नोट कर लीजिएगा फ्रैंक कैरमोड। ये कौन है? ये ब्रिटिश लिटरेरी क्रिटिक हैं ट्वेंटी सेंचुरी की, बीसवीं शताब्दी के ब्रिटिश लिटरेरी क्रिटिक हैं ये फ्रैंक कैरमोड, ठीक है। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर दिया गया हमारे सामने एट, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
देखिए यहाँ पर दिया गया है crow alight, crow alight is a from his poetry collection. कहने का मतलब ये है कि क्रो अलाइट क्या है, एक पोएम है, ठीक है। क्रो अलाइट क्या है, ये एक पोएम है। इस पोएम को किस कलेक्शन से लिया गया, या ये बोल सकते हैं इस पोएम को किस कलेक्शन में शामिल किया गया था। तो ऑप्शन दिया गया है क्रो, ठीक है ना, वोडबो, बोथ आर करेक्ट या both are wrong. Question number eight बताएंगे। चलिए, और Neetu Mishra option number A आ रहा है, नीरज कुमार का ऑप्शन नंबर सी आ रहा है, विमल कुमार का सेवंथ का बी, आशा मिश्रा एट्थ का सी आ रहा है, चंद्र कुमार चंद्र प्रकाश एट्थ का क्रो आ रहा है, बिल्कुल करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर एट का जो राइट आंसर है, the collection of his poetry in which crow alight has been included, the name is crow. याद रखिएगा, अगर हम बात कर लें इसकी पूरी, इस क्रो नाम का जो कलेक्शन है इसका पूरा नेम क्या है, ठीक है, तो इसका पूरा नाम है from the life and song of the crow. मैं यहाँ पे नोट कर देता हूँ, from the life and the songs of the crow, ये इस कलेक्शन का पूरा नाम है, याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, ठीक है ना। चलिए, तो जिन लोगों का भी ऑप्शन नंबर ए आ रहा है एकदम करेक्ट है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है नाइन्थ नंबर का, जिसमें पूछा गया है फिलिप लार्किन का एक वर्क है, वर्क क्या है, ये इनकी एक पोएम है, ठीक है, याद रखेंगे इसको। फिलिप लार्किन की एक पोएम है wants reveals himself and his desire, जिसमें वो अपने आप को प्रकट करते हैं और इच्छा जाहिर करते हैं। उनकी इच्छा क्या होती है, to be alone, to be noisy, to be loving और टू बी रिच। पैसा वाला होने की, सबका चहेता बनने की, बहुत ज़्यादा शोर शराबा करने वाले कैंडिडेट बनने की, या फिर अकेला रहने की। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ बताएंगे। चलिए, प्रमोद चक्रवर्ती का ऑप्शन नंबर ए आ रहा है, Shikha Yadav from the life and the song of the crow. जी हाँ, अर्जुन शर्मा क्रो आ रहा है, ठीक है। सुरेंद्र कुमार नाइन्थ का ए है, अर्चना यादव नाइन्थ का है, नीरज कुमार प्रजापति सी है, ठीक है। टू बी अलोन बिल्कुल correct answer, option number A is the right answer. जिन लोगों का आंसर आ रहा है option number A to be alone एकदम करेक्ट है, ठीक है ना। चलिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, और सभी लोग याद रखिएगा, वैसे तो मोस्टली ये याद ही होंगे सभी को। एक क्वेश्चन आया, leaves of grass, leaves of grass appeared in, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन में दिया है the fourth of July 1855, the fifth of July 1855, the sixth of July 1855 या none of these. Question number tenth बताएंगे। देखिए, द लीव्स ऑफ ग्रास क्या है, ये वाल्ट विटमैन, नाम तो सुना होगा आप लोगों ने, ठीक है ना, वाल्ट Whitman, Walt Whitman Whitman का ये क्या है, एक कलेक्शन है, पोएट्री का कलेक्शन है, ठीक है ना, कलेक्शन ऑफ पोएम्स, ठीक है, याद रखिएगा। Leaves of grass and it was appeared on which option, option number A, option number B और ऑप्शन नंबर सी और ऑप्शन नंबर डी। पूजा सिंह का ऑप्शन नंबर ए आ रहा है। क्वेश्चन नंबर टेंथ का जिन लोगों का आंसर आ रहा है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है ना, the fourth of July 1855, option number A को टिक कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। चलिए भाई आगे चलेंगे हम अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर दिया गया हमारे सामने इलेवंथ, और क्वेश्चन नंबर इलेवंथ काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। अल्फ्रेड हैवेगर नाम आया है, Alfred Habegger. Alfred Habegger is the biographer of. तो देखिए ये क्वेश्चन आप लोग इस तरीके से याद करेंगे कि अल्फ्रेड हैवेगर, वैसे तो एक कैंडिडेट की बायोग्राफी को कई सारे लोग लिख सकते हैं, ठीक है ना, जैसे हम किसी की बायोग्राफी को लिखना चाहते हैं तो हम लिख सकते हैं, किसी और ने लिख दिया है तो वो भी लिख सकता है। एक व्यक्ति के जीवन पर बायोग्राफी बायोग्राफी लिखने का किसी को अकेले एक व्यक्ति को राइट नहीं है, उसकी जो लाइफ है उस पर कोई भी बायोग्राफी लिख सकता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर पूछा गया है Alfred Habegger is the biographer of, तो यहाँ जितने राइटर दिए गए हैं उतने राइटर्स में से अल्फ्रेड हैवेगर ने किस राइटर पर बायोग्राफी लिखी है। और एक क्वेश्चन और भी इंपॉर्टेंट बन जाता है कि वो बायोग्राफी अगर लिखी भी है तो उस बायोग्राफी का नेम क्या है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन सभी लोग बताएंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ, ठीक है, my wars are laid away, यहाँ पे नोट कर देता हूँ, my wars are laid away, A W A Y away, ठीक है ना, my wars are laid away, this is the name of the biography which is written by Alfred Habegger, but the question is that to whom, किसके लिए इन्होंने ये लिखी है। ओके डिकनसन, बिल्कुल करेक्ट आंसर डिकनसन, ठीक है, बिल्कुल करेक्ट आंसर आ गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इसका नेम याद रखिएगा, my wars are laid away, ठीक है। चलिए ओके, अर्चना यादव इलेवंथ का है, पूजा सिंह का भी ठीक है, सुरेंद्र कुमार का भी ठीक है, और आशा मिश्रा, सूरज यादव, सभी का एकदम करेक्ट आंसर है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर दिया गया हमारे सामने ट्वेल्थ। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ में पूछा गया है Robert Frost first published poem was, ठीक है, रॉबर्ट रॉबर्ट फ्रॉस्ट की पहली पब्लिश्ड पोएम का नाम क्या है, ठीक है, mending wall, the gift outright, my butterfly या नन ऑफ this. चलिए सभी लोग बताएंगे, सभी का चेक करेंगे। ओके, साब सारबीन पटनायक का ऑप्शन आ रहा है मेंडिंग वॉल, और विमल कुमार का ऑप्शन नंबर ए आ रहा है, सुरेंद्र कुमार का ऑप्शन नंबर बी है, Pooja Singh option number A, Chandra Prakash my butterfly. ठीक है, जिन लोगों का आंसर आ रहा है माई बटरफ्लाई, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, option number C the right answer. Question number twelfth का माई बटरफ्लाई बटरफ्लाई एकदम करेक्ट आंसर है। इसको पब्लिश्ड किया गया था एट्थ नवंबर और 1894 में। ठीक है, एट्थ नवंबर एटीन और सॉरी 1894 में इसको पब्लिश्ड किया गया था पहली बार। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पब्लिश्ड किस में किया गया था? इसको पब्लिश्ड किया गया था न्यूयॉर्क का एक न्यूज़पेपर था, उसका नाम था इंडिपेंडेंट। ठीक है, नोट कर लेना, Independent, Independent New York newspaper का नाम था इंडिपेंडेंट, उसमें इसको पब्लिश किया गया था एट्थ नवंबर 1894 में। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए आगे चलेंगे और काफ़ी जाना पहचाना क्वेश्चन आपके सामने आने वाला है। दिया गया leave this chanting and singing and telling of beads is from Gitanjali and it is a number of song. कहने का मतलब है ये किस नंबर का सॉन्ग है गीतांजलि में, ये किस नंबर का सॉन्ग है। Leave this chanting and singing and telling of beads is from Gitanjali. Gitanjali के बारे में तो सभी लोग जानते हैं, ठीक है ना, आर एन टैगोर ने लिखा है। ठीक है, चलिए ऑप्शन नंबर दिया है आपका 11, 12, 13 और 14। क्वेश्चन नंबर 13 बताएंगे सभी लोग। चलिए माई बटरफ्लाई, ठीक है, Independent New York newspaper, Shikha 13, 12 not sure. देखिए क्वेश्चन नंबर 13 का राइट आंसर जिन लोगों का आ रहा है ऑप्शन नंबर ए 11th। ठीक है, नोट कर लेना। क्वेश्चन नंबर 13 का राइट आंसर आपका 11th। ठीक है, नोट करिएगा। चलिए आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर दिया गया हमारे सामने 14। क्वेश्चन नंबर 14 में पूछा गया है which poet is discarded by Ezekiel in his review. उन्होंने एक रिव्यू किया था किसका, द फ्यूचर पोएट्री नाम का एक वर्क था उसका, उसमें उन्होंने किस पोएट को डिस्कार्ड कर दिया था? आर एन टैगोर को, कमला दास को, अरविंदो घोष और Swami Vivekananda. Which of the writer. चलिए प्रमोद चक्रवर्ती 11, ठीक है, आशा मिश्रा 13 का है, शिखा यादव 11। सभी लोग बताएंगे, काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ रहे हैं आज तो। क्वेश्चन नंबर 14, जिन लोग जो भी लोग नए नए जुड़ते जा रहे हैं सभी लोगों को दीपावली की शुभकामनाएं, ठीक है, और वीडियो को पूरा देखिएगा, काफ़ी मज़ा आने वाला है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और आप लोगों के लिए खास मैं आज आप लोगों से मिलने के लिए यहाँ पर आया हूँ, हालांकि पढ़ाने का कोई मूड नहीं था आज, ठीक है, बट आप लोगों से बात किए बगैर मैं आज रह नहीं पाया, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 14, नीरज कुमार प्रजापति सी आ रहा है, Bimal Kumar okay. Question number fourteen, जिन लोगों का क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर आ रहा है अरविंदो घोष, ठीक है, option number C is the right answer, Maharshi Aurobindo Ghosh is the right answer, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन दिया गया है, कमला दास, कमला दास की ऑटोबायोग्राफी को किस वर्क में सीरियलाइज किया गया था? सीरियलाइज का मतलब ये था कि आधा अभी पब्लिश कर दिया, आधा बाद में पब्लिश कर दिया, फिर पब्लिश कर दिया, फिर पब्लिश कर दिया, फिर पब्लिश कर दिया। तो the Current Weekly, the Illustrated Weekly, the Times या none of these. Question number fifteen बताएंगे। सूरज यादव फोर्टीन का सी आ रहा है, अरविंदो बिल्कुल करेक्ट आंसर था क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आ गया आपके सामने और जिन लोगों का आंसर आ गया है द करंट वीकली, एकदम करेक्ट आंसर है, ठीक है, द करंट वीकली. इसमें कमला दास की जो ऑटोबायोग्राफी है उसको सीरियलाइज किया गया था, ठीक है। आगे चलेंगे हम अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर दिया गया हमारे सामने नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे पूछा गया है the complete name of Ramanujan, जो रामानुजन है उनका पूरा नेम क्या है? अटिपत कृष्णा स्वामी रामानुजन दिया है, अल्फ्रेड कांत रामानुजन, अनुज कर्म रामानुजन या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का आंसर तो आप लोग गैस करके भी लगा सकते हैं, ठीक है ना। ओके, रमेश कुमार गौतम सिक्सटीन का ए आ रहा है, सूरज यादव सिक्सटीन का ए, नीतू सिक्सटीन का, पूजा सिंह ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, जिनका ऑप्शन नंबर ए आ रहा है एकदम करेक्ट है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर दिया गया हमारे सामने सेवनटीन और क्वेश्चन नंबर सेवनटीन दिया गया है जिसमें पूछा गया है in 1953 Walcott moved to, ठीक है, in 1953 Walcott moved to. Walcott क्या है? वालकोट भी एक राइटर हैं ट्वेंटी सेंचुरी के, ठीक है। तो यहाँ पर ये पूछा गया है कि जिस तरीके से विलियम शेक्सपियर के बारे में पूछा जाता है कि विलियम शेक्सपियर 1593 में कहाँ पर मूव कर गए थे, ठीक है, सोलह सौ तीन में, सॉरी फिफ्टीन सेवेंटी फाइव में कहाँ पर मूव कर गए थे, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पूछा गया है कि वॉलमोट कहाँ पर चले गए थे। काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये, सभी लोग बताएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, अमेरिका दिया है, जापान दिया है, ऑस्ट्रेलिया दिया है और ट्राइनिडेड दिया गया है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, चलिए देखिए इन्होंने जो स्टडी की थी वो सेंट मैरीज कॉलेज में की थी, इस चीज़ को याद रखेंगे, सेंट मैरी कॉलेज में इन्होंने अपनी स्टडी की थी, ठीक है, और अपने जो आइलैंड था उसी आइलैंड पर इन्होंने स्टडी की थी। उसके बाद में इन्होंने एक कॉलेज को भी ज्वाइन कर लिया था, I mean to से यूनिवर्सिटी को ज्वाइन कर लिया था, यूनिवर्सिटी ऑफ यूनिवर्सिटी ऑफ न्यूजीलैंड, ठीक है ना, new new West Indies West Indies West Indies West Indies की यूनिवर्सिटी में इन्होंने पढ़ा था। और 1953 में ये जो चले गए थे वो ट्राइनिडेड को चले गए थे, ठीक है। यहाँ से पढ़ाई ख़त्म करने के बाद में ये यहाँ पर चले गए थे। ओके, चलिए आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन पे। जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर डी है एकदम करेक्ट है। ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए नया होगा, मैं समझ सकता हूँ। आगे चलेंगे हम अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर दिया गया हमारे सामने, काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और शायद आप लोग इस क्वेश्चन में थोड़े से कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पर दिया गया है prologue. In prologue Ben Jonson attacks the plays of his contemporary, particularly the plays of, यानी कि बेन जॉनसन का पार्टिकुलरली मतलब समकालीन एक राइटर था। समकालीन का मतलब ये था जिस एज में वो थे उसी एज में वो राइटर जीवित था, ठीक है। तो उस राइटर के पार्टिकुलरली प्लेस को जॉनसन ने क्रिटिसाइज किया था, अटैक किया था। वो राइटर कौन सा है? जॉन मिल्टन, ठीक है ना, और जॉन फ्लेचर, विलियम शेक्सपियर या इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 18 बताएंगे। चंद्र प्रकाश 18 का बी आ रहा है, नीरज कुमार का भी बी आ रहा है, रमेश कुमार का 18 का सी आ रहा है। जिन लोगों का 18 का सी आ रहा है यकीन मानिए एकदम करेक्ट आंसर है। अब कुछ लोग इस तरीके से कंफ्यूज हो रहे होंगे कि जॉनसन ने विलियम शेक्सपियर के बारे में तो काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट लविंग कमेंट किया है, ठीक है ना, लेकिन फिर इन्होंने विलियम शेक्सपियर के ड्रामाज को स्पेशली क्रिटिसाइज क्यों किया था? तो मैं आप लोगों को बता दूं, विलियम शेक्सपियर की डेथ के तीन साल बाद, after the after three years of Shakespeare death, he himself announce that falsely he has accused and falsely he has criticized some of the most popular work written by William Shakespeare. उन वर्क्स में स्पेशली एक वर्क था जिसका नाम था जूलियस सीजर, सभी लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है ना, काफ़ी इंटरेस्टिंग है, याद रखिएगा। आगे चलेंगे हम अगले क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर दिया गया हमारे सामने नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19 दिया गया है। इसमें पूछा है all for love is written in. All for love पर मैं काफ़ी बार क्वेश्चन करा चुका हूँ। ऑल फॉर लव का दूसरा नेम क्या है, ऑल फॉर लव किसके द्वारा लिखा गया है, ठीक है ना, ऑल फॉर लव को किस स्टाइल में लिखा गया है, ऑल फॉर लव का जॉनर क्या है, ठीक है। तो ऑल फॉर लव क्या है, ये एक हीरोइक ड्रामा है। क्या है ये? एक हीरोइक ड्रामा है, ये ट्रेजिडी है, इसको ब्लैंक वर्स में लिखा गया है, इसको ड्राइडन के द्वारा लिखा गया है, ठीक है, याद रखिएगा। काफ़ी इंटरेस्टिंग, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नीतू मिश्रा 19 का डी है, ठीक है, जिन लोगों का 19 का डी आ रहा है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, सभी का करेक्ट है। बाबूराम 19 का डी, ओके। नीरज कुमार का ए आ रहा है, अर्जुन शर्मा डी आ रहा है, जिन लोगों का डी आ रहा है एकदम करेक्ट है। इंद्रजीत यादव डी आ रहा है, ओके, ब्लैंक वर्स में लिखा गया था, ठीक है। ये क्या है कि हीरोइक ड्रामा है और इसको ट्रेजिडी के जॉनर में रखा जाता है, ड्राइडन ने इसको लिखा है, ठीक है, काफ़ी। और इसका जो दूसरा नाम है वो क्या है, कौन बताएगा?
ये क्वेश्चन है what is the other title of all for love. Question number 19 में एक क्वेश्चन हमने और प्लस कर दिया है, ठीक है। चलिए ऑल फॉर लव का दूसरा टाइटल क्या है, तो नोट कर लीजिएगा, इसका जो दूसरा टाइटल है द वर्ल्ड वेल लॉस्ट, ठीक है। मैं यहाँ लिख देता हूँ द वर्ल्ड वेल, यहाँ नहीं लिखा जाएगा, यहाँ लिखा जाएगा द वर्ल्ड वेल लॉस्ट, ठीक है। ये इसका दूसरा टाइटल है। और इसको पब्लिश्ड कब किया गया था, क्वेश्चन एक और ये भी बन जाता है कि इसको पब्लिश्ड कब किया गया था, तो इसकी जो पब्लिश्ड डेट है वो कितनी है वो भी आप नोट कर लेंगे, 1677 पब्लिश्ड फर्स्ट टाइम, ठीक है। ये जितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जहाँ से क्वेश्चन में आ सकती हैं, एग्जाम में पूछी जा सकती हैं, वो सारी मैंने आपको बता दी, आप इसको याद रखेंगे। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, एक क्वेश्चन है जिसमें पूछा गया है Arms and the Man is an anti romantic comedy. तो Arms and the Man is an anti romantic comedy, ठीक है। इट इज इन, ये किस में है, 3 एक्ट में, 4 एक्ट में, 5 एक्ट में और नन ऑफ दीज में। तो आपको बता देता हूं मैं, Arms and the Man is a play written by G B Shaw, यानी कि जॉर्ज बर्नार्ड शॉ, ठीक है, जॉर्ज बर्नार्ड शॉ के द्वारा इसको लिखा गया है, ठीक है। और ये क्या है, 3 एक्ट प्ले है, 4 एक्ट प्ले है, 5 एक्ट प्ले है या none of these. Question number 20 का आंसर। चलिए सुरेंद्र कुमार का 3 एक्ट आ रहा है, शिखा यादव 3 एक्ट आ रहा है, Neeraj option number A, Archana का ऑप्शन नंबर ए आ रहा है, बिल्कुल सही जवाब आ रहा है सभी लोगों का। ओके, नीतू मिश्रा 3 एक्ट आ रहा है, बाबूराम 20 का ए, ठीक है। जिन लोगों का आंसर आ रहा है ऑप्शन नंबर ए, ये क्या है, एक 3 एक्ट प्ले है, इसको लिखा किसके द्वारा गया है, जॉर्ज बर्नार्ड शॉ के द्वारा इसको लिखा गया है, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए आगे चलते हैं। आगे क्वेश्चन दिया गया है 21, क्वेश्चन नंबर 21 में पूछा गया है, ये आप लोगों का जाना पहचाना क्वेश्चन है, who suffer solitary confinement in Justice. Justice is a drama, Justice is a social tragedy written by John Galsworthy, ठीक है। और उसमें ऐसा कौन सा कैंडिडेट है, कौन सा कैरेक्टर है जो सॉलिटरी कॉन्फाइनमेंट किया जाता है, विलियम फाल्डर, जैक वार्तिक, रुथ हनीवेल या नन ऑफ दीज, ठीक है। चलिए Rohit Lal option number A, Khushboo Upadhyay option number A आ रहा है, Indrajeet Yadav option number A, Ratnesh Kumar twenty first का फाल्डर, ठीक है, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। William Falder is the protagonist of the play and he suffers the solitary confinement, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि उसने फोर्जरी किया था, उसने 9 की जगह पर क्या कर दिया था, 90 कर दिया था, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर दिया गया हमारे सामने Twenty one, twenty two, question number twenty one पे दिया गया है, in which category will you place Harold Pinter as a dramatist. अगर हम हेरोल्ड पिंटर को ड्रामाटिस्ट कहें तो उनको किस तरीके का ड्रामाटिस्ट कहा जाएगा? ठीक है, ऑप्शन में दिया गया है सेंटिमेंट्स, इमेजिस्ट, एब्जर्ड या नन ऑफ these. चलिए एब्जर्ड बिल्कुल करेक्ट आंसर आ गया। सुरेंद्र कुमार महतो का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। ट्वेंटी टू का सी आ रहा है। इंद्रजीत यादव, चंद्र प्रकाश, विमल कुमार, नीतू मिश्रा और बाबूराम, सभी का बिल्कुल करेक्ट है absurd. Absurd is the right answer of this question. अगर हम हेरोल्ड पिंटर को ड्रामाटिस्ट के तौर पे देखें तो आंसर हो जाएगा आपका एब्जर्ड करेक्ट, ठीक है ना। आशा मिश्रा का भी ठीक है। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर दिया गया ट्वेंटी थर्ड और ट्वेंटी थर्ड पे पूछा गया है who fuse drama with music. बताइए। Arthur Miller, O'Neill, both are correct और बोथ are wrong. यानी आर्थर मिलर ने ड्रामा में म्यूजिक का इस्तेमाल ज़्यादा किया है या ओ नील ने ड्रामा में म्यूजिक ज़्यादा इन्फ्लुएंस कर दिया है। ट्वेंटी थर्ड का आंसर बताएंगे। सुबी इंग्लिश ट्रेनर सी, सी कैसे हो जाएगा बताइए। ट्वेंटी थर्ड का राइट आंसर बताएंगे। ओ नील, ठीक है, नोट कर लेना, इनका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क है हेयर ई एफ, ठीक है, वो आप लोगों के प्रिस्क्राइब राइटर्स भी हैं ओ नील, और ये प्रिस्क्राइब वर्क भी है हेयर ई एफ, ठीक है। चलिए आगे चलेंगे हम अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर दिया गया ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर नंबर का क्वेश्चन दिया गया है, एक राइटर के बारे में बात हो रही है। All my sons was staged in, कहने का मतलब ऑल माई सन्स को स्टेज पर परफॉर्म किया गया था एक ईयर में, ठीक है, तो वो ईयर कौन सी है? And receive the New York drama critics circle award, यानी कि ऐसा कौन सा वर्क है जो परफॉर्म किया गया था दिए गए सालों में से एक साल में, और उसके लिए उनको New York drama critics circle award प्रदान किया गया था। ट्वेंटी फोर। मैं ये सारी चीज़ें बड़े डिटेल में करा चुका हूँ, अगर आप लोगों ने पुरानी वीडियोज़ नहीं देखी हैं तो प्लेलिस्ट में जाइए, लगभग फोर्टी, फोर्टी नंबर का, फोर्टी यानी चालीसवें नंबर की क्लास तो अपनी ये है, प्लस एक्स्ट्रा कुछ क्लासें और भी हैं जो एडिट के नाम से चलाई हैं, एडिट जूनियर एलटी के नाम से चलाई हैं। कुल मिला के कम से कम आपकी क्लासें होंगी सेवेंटी के समथिंग इस प्लेलिस्ट में जिसमें वीडियो अभी चल रही है, ठीक है। इससे पहले छः महीने पहले हमने एलटी की क्लास और भी चलाई थी, उसमें आपको ये क्लासें और मिल जाएंगी। कहने का मतलब ये चैनल पर आज की डेट में हंड्रेड प्लस वीडियो एलटी की पड़ी हुई है, ठीक है। अगर टाइम मिल जाए तो एक बार देख लेना जरूर, ठीक है। ट्वेंटी फोर का राइट आंसर है आपका नाइनटीन फोर्टी सेवन, इसको परफॉर्म किया गया था नाइनटीन फोर्टी सेवन में, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर दिया गया हमारे सामने ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव पर दिया गया है who is an Indian actor, who is an Indian actor और film director and Kannada writer. तो कन्नड़ का नाम आ गया, कन्नड़ राइटर का, तो आप लोग बड़ी आसानी से इस क्वेश्चन को बता सकते हैं, ठीक है ना। तो निजी म्यूजिकल दिया है जवाहरलाल नेहरू, तो जवाहरलाल नेहरू महात्मा गांधी ये तो है ही नहीं है, है ना। महात्मा गांधी गुजरात के हैं, जवाहरलाल नेहरू आपके कन्नड़ है नहीं है, निजी म्यूजिकल भी कन्नड़ नहीं है, तो कौन से वाले हो जाएंगे, गिरीश कर्नाड हो जाएंगे, ठीक है, जो कि एक फिल्म डायरेक्टर भी रह चुके हैं। इसके ऊपर हमने कल एक क्वेश्चन भी कराया था, और गिरीश कर्नाड का जो प्रिस्क्राइब वर्क है, यानी जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्क है जिस पर क्वेश्चन आ जाते हैं, वो कौन सा है आपका, <clears throat> तुगलक, ठीक है, तुगलक। चलिए आगे चलेंगे हम अगले क्वेश्चन पे। <coughs> ठीक है, गिरीश कर्नाड आ रहा है, ओके। हया वेदना, हाँ हया वेदना, ठीक है, हया वेदना भी है, गिरीश कर्नाड, ओके। चलिए ट्वेंटी फाइव का डी आ रहा है, नीरू सैनी, ठीक है, जिन लोगों का ट्वेंटी फाइव का डी है बिल्कुल करेक्ट है। आगे चलते हैं, सुबी English trainer option number D है, ठीक है भाई, सभी का करेक्ट है। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और थोड़ा सा छोटा करना पड़ेगा। चलिए क्वेश्चन दिया गया है Bacon's essay come home to men's bosoms and business, ये किसने कहा है? Hugh Walker, Kempton Rickett, William J Long और हडसन। तो ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए नया भी हो सकता है और शायद आप लोग इस क्वेश्चन को पहले पढ़ चुके होंगे, ठीक है ना। देखते हैं किसका आंसर करेक्ट आएगा। ट्वेंटी सिक्स का रमेश कुमार गौतम ट्वेंटी सिक्स का सी है, खुशबू ट्वेंटी फाइव का डी आ रहा है, बाबू राम का ट्वेंटी सिक्स का सी, सुरेंद्र कुमार का ट्वेंटी सिक्स का सी आ रहा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का जिन लोगों का आंसर आ रहा है Hugh Walker, option number A आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन दिया है, ट्वेंटी सेवन को देख लीजिए। Who makes Addison an object of derision and name him Atticus. ये याद रखना है कि एडिशन को एटिकस नेम किसने दिया है। अलेक्जेंडर पोप ने अपने एक पत्र में जो लिखा था उन्होंने डॉक्टर आर्बोथनॉट को, या पोप ने रेप ऑफ the lock में, या पोप ने एसे ऑन मैन में, या इनमें से किसी में भी नहीं दिया गया किसी के द्वारा, बताइए। ट्वेंटी सेवन बताएंगे, ठीक है ना। चलिए शिखा यादव ट्वेंटी सेवन का ये है, रमेश कुमार गौतम ओके, अर्जुन शर्मा ट्वेंटी सेवन का यार बिल्कुल करेक्ट आंसर। अलेक्जेंडर पोप ने एक लेटर लिखा था, epistle is a just kind of form of a letter, ठीक है। डॉक्टर आर्थनॉट ये कौन है? ये अलेक्जेंडर पोप के एक फ्रेंड हैं, एक फिजिशियन भी थे ये, ठीक है। तो इन्होंने इनको लेटर लिखा था, उसी लेटर में एक नेम दिया गया था Atticus, and it is refer to Addison, okay. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे चलेंगे हम अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर दिया हमारे सामने ट्वेंटी एट, द टैटलर।
The Tatler, Tatler was a Whig publication, a Tory publication, both are correct और बोथ आर रॉन्ग. बताइए टेटलर क्या है? Indrajeet Yadav option number A आ रहा है, सूरज यादव 27 का है। क्वेश्चन नंबर 28 हमारा स्टार्ट हो चुका है। चलिए सभी लोगों को, जो भी नए नए लोग जुड़ते जा रहे हैं, सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं, ठीक है ना। और आज का दिन वैसे तो मैं एंजॉय करने वाला था, काफ़ी सारा टाइम अपना एंजॉय में लगाने वाला था, लेकिन आप लोगों से बात करने के लिए आज मैं यहाँ पर प्रेजेंट हूँ। मैं कल भी आऊँगा, डोंट वरी, ठीक है। अगर आप लोग चाहेंगे तो हमारी क्लास कल भी रहेगी, क्योंकि आपसे मिलना सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट लगता है। ओके, चलिए सोनाली तिवारी हैप्पी दिवाली। ओके, सभी को हैप्पी दिवाली, ठीक है ना, सभी को हैप्पी दिवाली। क्वेश्चन नंबर 28 का राइट आंसर है a Whig publication, option number A is the right answer. The Tatler is a journal, Tatler क्या है? एक जर्नल है, याद रखिएगा। एंड दिस बोल सकते हैं बिलोंग टू विग। विग क्या होता है ये बताइए, टोरी क्या होता है ये बताइए। तो Whig and Tory both are the political parties, both are the political parties of British kingdom, ठीक है ना। ब्रिटिश स्टेट का ये पॉलिटिकल पार्टी है विग एंड टोरी, दोनों ही अपोजिट हैं एक दूसरे के, दोनों ही अपोजिट हैं। तो द टेटलर है वो टेटलर किसको सपोर्ट करता है? विग, यानी बिग पब्लिकेशन है ये। Option number A is the right answer. एक और अच्छा क्वेश्चन बन जाता है इसी में 28 में कि टेटलर को स्टार्ट किसने किया गया था, ठीक है ना। तो it was start by Richard Steele in 1709 में, सत्रह सत्रह सौ नौ में इसको रिचर्ड स्टील के द्वारा स्टार्ट किया गया था, यानी कि शुरू किया गया था, ठीक है, याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इसने लगभग लगभग दो साल तक एडिशन भी निकाले थे, दो साल तक इसका पब्लिकेशन भी चला था, दो साल तक इसको पब्लिश किया गया था, ठीक है। चलिए आगे चलेंगे हम अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया हमारे सामने 29, और 29 पर दिया गया है Charles Lamb began his career as a poet, as a writer, as a novelist और स्टोरी राइटर। तो चार्ल्स लैम्ब ने अपना कैरियर कैसे स्टार्ट किया था? As a poet, as a writer, as a novelist और शॉर्ट स्टोरी राइटर। चलिए 29, अच्छा अच्छा चलिए ठीक है, तो कोई बात नहीं है, देख लेंगे कंडीशन कैसी है और उसके हिसाब से कल की क्लास लेकर आएंगे, ठीक है ना। और वैसे भी मुझे लगता है कल तो बोल सकते हैं लक्ष्मी पूजन होता है नौ बजे साढ़े नौ बजे के समथिंग, जब हमारी क्लास चलती है तो लक्ष्मी पूजन चलता है, उतने टाइम पर हम भी करेंगे। तो मुझे लगता है सभी लोग बिजी रहेंगे, तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। कोशिश करेंगे कि क्लास दिन में कर दी जाए, ठीक है, जहाँ तक मुमकिन होगा आपको क्लास प्रदान की जाएगी। और जब ऐसा लगेगा कि सभी लोग बिजी हैं तो शायद क्लास पोस्टपेंड हो सकती है, बस एक ही कंडीशन में, अदरवाइज क्लास आपकी आएगी चाहे कभी भी आ जाए। चार्ल्स लैम्ब ने अपना कैरियर किस रूप में शुरू किया था?
ओके ठीक है, चलिए देखिए, चार्ल्स लैम्ब ने अपना कैरियर शुरू किया था एज अ पोइट, और एकदम आ, बोल सकते हैं फ्लुएंसी में मैं इस क्वेश्चन का आंसर बोल गया था। जैसे मैंने क्वेश्चन पढ़ा था तो इस क्वेश्चन का आंसर भी मेरे मुंह से निकल गया था कि Lamb began his career as a poet. पहली लाइन मेरे मुंह से यही निकली थी। तो Charles Lamb began his career as a poet, ठीक है। अच्छा, एक क्वेश्चन ये आ जाता है कि इनका जो पहला आ, बोल सकते हैं पब्लिकेशन था पोएम्स का, वो क्या था? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, ठीक है ना। इन्होंने चार सोनेट लिखी थी, ठीक है ना, इन्होंने चार सोनेट लिखी थी। और चार सोनेट किसमें थी? चार सोनेट थी। एस टी कॉलेज का एक वर्क था, एस टी कॉलेज, नाम तो सुना होगा, ठीक है ना, एस टी कॉलेज का नाम सुना है। एस टी कॉलेज का एक पोएम कलेक्शन था जिसका नाम था, आ, बोल सकते हैं एक नाम था उसका शायद पोएम्स ऑन वेरियस, ऐसे ही कुछ था। चलिए मैं लिख देता हूँ, शायद मुझे याद आए लिखते हुए, पोएम्स ऑन वेरियस सब्जेक्ट, याद आ गया, ठीक है ना। देखिए कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं अगर दिमाग से निकल जाएं तो आप उनको लिखना शुरू कर दीजिए। आप जब लिखेंगे तो आगे वाला शब्द ऑटोमेटिक आपके माइंड में आ जाता है। पोएम्स ऑन वेरियस सब्जेक्ट, ठीक है ना, इसमें इन्होंने चार पोएम इंक्लूड की थी। ये इनका पहला वर्क था जो इन्होंने एज अ पोएट शुरुआत की थी, ठीक है। बट एज अ पोएट ये इतने ज़्यादा पॉपुलर नहीं हुए और आज बहुत ही कम लोग हैं जो इनकी पोएट्री को पढ़ते हैं या जानते भी नहीं है कि ये एक पोएट थे, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। अगर उसकी बात करें हम तो सेवनटीन और फिफ्टी नाइन सॉरी सेवनटीन नाइन्टी सिक्स में उसको पब्लिश किया गया था। सेवनटीन नाइन्टी सिक्स में इस कलेक्शन को पब्लिश किया गया था, पोएम्स ऑन वेरियस सब्जेक्ट, ठीक है ना, बाय जोसेफ कॉटल के द्वारा। जोसेफ कॉटल के द्वारा इसको पब्लिश किया गया था। मैं यहाँ पे नोट कर देता हूँ, Joseph, just minute, Joseph Cottle, ठीक है, जोसेफ कॉटल के द्वारा इसको पब्लिश किया गया था, याद रखेंगे। आगे चलेंगे हम अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर दिया गया हमारे सामने थर्टी, और क्वेश्चन नंबर थर्टी में पूछा गया है what is the meaning of tight corners. थोड़ा सा छोटा करूंगा इसको जिससे आप लोगों को क्लियरली दिखाई दे जाए। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी दिया गया है, what is the meaning of tight corners. Tight corners का मतलब क्या है, कौन बताएगा? A situation of difficulty और danger which may be physical. एक ऐसी स्थिति जो डिफिकल्टी, जिसमें डिफिकल्टी हो और खतरा भी हो, जो कैसी हो, फिजिकल हो, शारीरिक हो। और सिचुएशन ऑफ डिफिकल्टी और danger which may be mental, मानसिक रूप से जो खतरनाक हो, ठीक है, डिफिकल्ट हो, उसको बोलते हैं। और सिचुएशन ऑफ डिफिकल्टी और danger which may be physical as well as mental, जो फिजिकल भी हो सकती है और मेंटल भी हो सकती है, या इनमें से कोई नहीं।
ओके, रमेश कुमार का थर्टी का सी है, physical as well as mental, बिल्कुल करेक्ट आंसर। जिन लोगों का सोनाली तिवारी का भी सी है, सूरज यादव थर्टी का सी, इंद्रजीत यादव थर्टी का सी और शिखा यादव, ठीक है। जिन लोगों का आंसर आ रहा है थर्टी का C. A situation of difficulty और danger which may be physical as well as mental, चाहे वो शारीरिक हो सकती है या मानसिक हो सकती है, दोनों तरीके की हो सकती है, उसको बोलते हैं हम टाइट कॉर्नर। ओके, चलिए थर्टी वन क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन दिया गया है, in defence of ignorance, in defence of ignorance जो कि लिखा गया है ए जी गार्डनर के द्वारा। This essay has been taken from Leaves in Wind nineteen nineteen से, लीव्स ऑफ द विंड 1990 से, लीव्स बाय द विंड 1919 से। तो इनमें से कौन सा वाला वर्क है जहां से इसको लिया गया इन डिफेंस ऑफ इग्नोरेंस, बताइए। थर्टी वन, थर्टी वन का भी आ रहा लीव्स ऑफ विंड 1919। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का जो राइट आंसर है वो है आपका लीव्स ऑफ विंड। बात हो रही है इन डिफेंस ऑफ इग्नोरेंस की। क्वेश्चन नंबर थर्टी, ओके मोनिका, चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Leaves in the Wind, option number A is the right answer of this question, ठीक है ना। लीव्स इन द विंड 1919 काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना। Leaves in the Wind 1919, this is the right answer of this question. Anurag Awasthi का बिल्कुल करेक्ट आंसर आ गया है, ठीक है ना। चलिए आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर दिया गया हमारे सामने थर्टी टू, थर्टी टू दिया गया है हु बिकम्स एन एथिस्ट। देखिए अथीस्ट क्या होता है कौन बताएगा, what do you mean by atheist. तो who becomes an atheist after reading Mill's autobiography, ठीक है ना, Mill's autobiography at the age of eighteen। अठारह साल की उम्र में, अठारह साल की उम्र में जॉन स्टुअर्ट मिल, मैं नाम लिख देता हूं यहाँ पर, जॉन स्टुअर्ट मिल की ऑटोबायोग्राफी है, उसको पढ़ने के बाद में ऐसा कौन सा राइटर है, ऐसा कौन सा कैंडिडेट है जो अथीस्ट हो गया, ठीक है। पीबी शैली और बर्ट्रेंड रसेल, जॉन मिल्टन और रस्किन। हाँ नास्तिक, बिल्कुल सही जवाब, नास्तिक होता है। Pratima Tripathi happy Diwali, okay happy Diwali सभी लोगों को हैप्पी दिवाली, ठीक है। Who doesn't believe in God, okay ठीक है। अर्जुन शर्मा रसेल आ रहा है और अर्चना यादव थर्टी टू का ए आ रहा है। देखिए आपका जो राइट आंसर है वो है बर्ट्रेंड रसेल। बर्ट्रेंड रसेल ने काफ़ी सारी चीज़ों को पढ़ा, but he was just a uncertain by mental condition. उन्होंने बहुत सारी चीज़ों को फॉलो किया, but after all he read an autobiography of John Stuart Mill. उसको पढ़ने के बाद में वो एकदम सीरियस हो गए और उन्होंने सारी चीज़ों को जो भी धार्मिक और गॉड से रिलेटेड थी उन सारी चीज़ों का परित्याग कर दिया and he just become an atheist. Okay, so the right answer of this question number 32 Bertrand Russell, ठीक है ना। तो केवल कुमार हैप्पी दिवाली, हैप्पी दिवाली केवल जी, हैप्पी दिवाली। और सभी लोगों को, जो लोग भी बाद में देखें इस क्लास को, सभी लोगों को हैप्पी दिवाली। और आप लोग नहीं मिल पाए, बड़ा अफसोस है आज आपका कि आप लोग क्लास में नहीं थे। हम तो आप लोगों की वजह से ही आए थे आज क्लास में कि आप सभी लोगों को दीपावली की शुभकामनाएं दे सकें, बट कोई बात नहीं, हमारी शुभकामनाएं जब आप वीडियो को देखोगे तभी आपके लिए तैयार हैं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही गाइस। कल कोशिश करेंगे कि अगर मुझे लगा सभी लोग क्लास को ले सकते हैं तो कल भी क्लास आपकी आ सकती है, और नहीं तो फिर परसों आपकी क्लास 101% आएगी, ठीक है। तो सभी लोगों को गुड नाइट, शुभ रात्रि, और अच्छे से एंजॉय करिए। सारी चीज़ों को भूलने के बाद में हर एक बुरे सपने को भूल जाइए, हर एक वीकनेस को भूल जाइए, ठीक है ना, हर एक अनसक्सेसफुल मूवमेंट को भूल जाइए। बस याद रखिए कि एंजॉय का दिन है, ठीक है ना, और खुशी के साथ में त्यौहार को सेलिब्रेट करिए, क्योंकि हमारी जो प्रिपरेशन है, हमारे जो अटैम्प्ट है, उनसे बड़ी कोई भी असफलता नहीं होती। हमारे अटैम्प्ट्स के आगे हर एक असफलता टूट ही जाती है, ठीक है। और निश्चित ही आपके जीवन में आने वाली हर एक असफलता आपकी इस मेहनत के आगे ज़रूर टूट जाएगी, ठीक है। हमारा योगदान आपके लिए काफ़ी अच्छा साबित होगा, बशर्ते आप लोगों को रेगुलर रहना है, ठीक है। तो इसी के साथ में सभी लोगों को शुभकामनाएं हैं और आप लोग एंजॉय करिए, खाना खाइए और दीपावली मनाइए, ठीक है ना। जय हिंद, जय भारत।